Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप सभी लोगों का स्वागत है मेरी एक और वीडियो में। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। आज लेके आई हूँ मैं मिनटों में बनने वाला ऐसा क्रिस्पी नाश्ता। इस रेसिपी को बनाना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे बेनिफिशियल वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले ली है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में मैं एक कटोरी suji ले रही हूँ। मेरी बारीक suji है, अगर आपकी मोटी हो तो मिक्सी में आप इसको पीस के यूज़ करिए। तो इसको एक से दो मिनट के लिए लो टू मीडियम गैस पर हम इसका सा हल्का सा इसको भून लेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, इसे धीरे धीरे भूनना है लो टू मीडियम गैस पर। तो निकाल लेंगे बॉल में। सेम उसी कढ़ाई में दो चम्मच मैंने ऑयल ले लिया है। आप ऑयल, घी जो मर्जी ले सकते हैं। उसके बाद हाफ़ टी स्पून डाल रही हूँ मैं जीरा। जीरा जब हल्का सा हमारा भुन जाएगा तो उसके बाद जिस कटोरी से मैंने suji ली थी सेम उसी कटोरी से मैं पानी ले लूँगी। मैं दो कटोरी पानी ले रही हूँ। आपकी जितनी suji हो उसका डबल आपने पानी लेना है। फ्रेंड, थोड़ा सा मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी। उसके बाद जो पानी हमारा गर्म हो जाएगा थोड़ी थोड़ी suji हम डालते जाएंगे तो जो suji है वो जल्दी से इकट्ठा होने लग जाएगी। उसके बाद मैं इसमें डाल लूँगी नमक। तो इसमें सिर्फ मैंने नमक डाला है और कुछ नहीं डाला है। उसके बाद इसको हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से हम इसको भून लेंगे। तो ये एक डो के रूप में इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो इसको निकाल लेंगे हम एक प्लेट में। तो प्लेट में रख कर हम इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। वो बैटर हमारा ठंडा हो रहा है। उसके बाद मैंने लिए हैं तीन आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के हैं, ये बॉयल आलू है। तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले हम कद्दूकस कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर हो तो आप मैशर से भी इसको कर सकते हैं। तो सारे आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद मैंने लिया है एक प्याज। प्याज को जो है मैंने बारीक काट लिया है। उसके बाद मैं ले रही हूँ दो हरी मिर्च, उसको भी इसमें डाल लेंगे। उसके बाद मैं ले रही हूँ एक चम्मच नमक और हाफ़ टी स्पून ले रही हूँ लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून लिया है मैंने गरम मसाला। आप यहाँ पर आमचूर या चाट मसाला का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम सारी चीज़ों अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें थोड़ी सी धनिया पत्ती, तो इसको भी डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो उसको रख देंगे हम बैटर को साइड में। तब तक जो हमारा जो बैटर था वो ठंडा हो चुका है। हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाकर हम इसको मल लेंगे। तो मल कर हमें इसे एक स्मूथ सा कर लेना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, तो जो थोड़ा सा हम उसमें से बैटर लेंगे और हाथों पर रोल कर कर एक मोटी सी रोटी जितनी लेते हैं उतना हम हाथों पर लेकर एक पेड़ा बना लेंगे और उसको चकले पर तेल लगाकर बेलन से हम इसको बेल लेंगे। तो इसको हम इतना बोले बेलेंगे कि इसको पतला नहीं करना है, थोड़ा सा ये मोटा ही रहे।
उसके बाद मैं ले रही हूँ नाइफ़। नाइफ़ से पहले क्या करेंगे, हम इसके साइड से निकाल लेंगे। तो हमें एक चौरस पीस कट करना है। तो साइड निकाल लेने का बीच में एक हम सेंटर में कट कर लेंगे और नीचे से भी इसको हम आसपास से जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको निकाल लेंगे और अपने जो बैटर है उसमें मिक्स कर लेंगे। तो उसके बाद बीच में से फिर हम एक और काटेंगे जिससे ये हमारे चौरस पीस तैयार हो जाएँगे। तो सारे पीस हमारे जो तैयार हो चुके हैं, इस पर हम जो मसाला था, जो आलू का बनाया था, उस पर हम इसकी फिलिंग कर लेंगे। तो थोड़ा सा बैटर लेकर हम एक पीस पर जो मसाला है उसको लगा लेंगे। तो लगा लेने के बाद हाथों से अच्छे से इसको फैला लेंगे। तो दूसरे पे भी इसी तरीके से हम अपना जो मिक्सचर है उसको ले लेंगे और अच्छे से इसको फैला लेंगे। तो दोनों पीसेस पे मैंने आलू का जो मिक्सचर है अच्छे से फैला लिया है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, हम दूसरा पीस उठाएँगे और उसके हम इसको कवर कर देंगे। तो दोनों नाश्तों को मैं इसी तरीके से कवर कर लूँगी। तो दोनों नाश्तों को इससे कवर कर लेने के बाद हल्के हाथों से हम इसको प्रेस कर देंगे, जिससे ये आपस में चिपक जाएगा और आप जब इसे ऑयल में फ्राई करेंगे तो ये खुलेगा नहीं। के बाद एक नाश्ते को हाथ पर लेंगे और एक लेंगे चम्मच, आप चाकू से भी और इस ले सकते हैं। उसके बाद हल्के हाथों से मैं इस पर एक तिरछी लाइनें बना रही हूँ। इस तरीके से बनाओगे तो नाश्ता देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। तरफ़ भी चम्मच की सहायता से मैं इसी तरीके से डिज़ाइन बना लूँगी तो ये नाश्ता देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। तो सारे नाश्तों को इसी तरीके से मैं तैयार कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे नाश्ते को इस तरीके से तैयार कर लिया है। एक बार इस नाश्ते को ज़रूर बना के देखिए, ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है, क्योंकि ये देखने में भी, खाने में तो टेस्टी है, देखने में भी उतना ही टेस्टी है। तो इसको हम शैलो फ्राई कर लेंगे। उसके लिए लिया है कढ़ाई में मैं दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो एक एक नाश्ते को हम इसमें डालते जाएँगे। तो एक एक नाश्ते को हम इसमें डालते जाएँगे। इसमें हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, एक बार में थोड़े से ही डालेंगे, क्योंकि ये आपस में चिपक जाएगा तो ये अलग नहीं होगा, नाश्ता हमारा टूट सकता है। तो जब ये एक से दो मिनट बाद एक तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो दूसरी तरफ से भी हम इसी तरीके से इसको फ्राई कर लेंगे। तो दोनों तरफ से पलट पलट कर हम सारे नाश्तों को अच्छा सा क्रिस्पी कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। तो एक से दो मिनट बाद ये एक तरफ से हो चुका है तो मैं इसको पलट लूँगी। तो दोनों तरफ से ये अच्छे तरीके से हमारा जो क्रिस्पी हो चुका है नाश्ता, इसको निकाल लेंगे हम प्लेट में। तो सारे नाश्ते को जब ये क्रिस्पी हो जाएगा तो निकाल लेंगे प्लेट में। तो देखने में लग रहा है ना खूबसूरत। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है, क्योंकि ये खाने में तो टेस्टी है ही, देखने में उतनी ही अच्छी भी है। तो एक बार फ्रेंड्स इसको ज़रूर बना के देखिए। तो सारे नाश्ते को मैं निकाल लूँगी इसी तरीके से।
तो फ्रेंड्स, सारा नाश्ता है जो वो मेरा तैयार हो चुका है। मैंने निकाल लिया है उसे प्लेट में। तो मैं इसको इंजॉय कर रही हूँ सॉस के साथ। आप किस चीज़ के साथ इंजॉय कर रहे हैं, चाय के साथ या हरी चटनी के साथ? तो कमेंट सेक्शन में आके मेरे को ज़रूर बताना कि आपका नाश्ता कैसा बना है। मैं लेके आऊँगी आपके लिए ऐसी ही बेहतरीन रेसिपी। तब तक के लिए बाय।